Friends, मैं कामिनी आप सभी का स्वागत करती हूँ kamini official में। तो आप सभी को हैप्पी vat Savitri. यह है मेरा लाडला, और लाडला के साथ मैं पहली बार vat Savitri की पूजा कर रही हूँ। लाडला आने के बाद ये फर्स्ट है, क्योंकि लाडला अभी ढाई महीने का हो गया है और ये मुझे रेडी नहीं होने दे रहा है। इससे पहले मैं चार बार कर चुकी हूँ, तो हर बार मैं रेडी हो जाती थी सुबह सुबह और आराम से। और इस बार लाडला है ना मुझे नहाने दे रहा है, ना मुझे रेडी होने दे रहा है। तो मम्मा कैसे करेगी सोना पूजा? लाडला को भी रेडी करते हैं और मैं भी रेडी हो जाती हूँ। दोनों मम्मा बेटा पूजा के लिए रेडी हो जाते हैं। और आप लोग से आज का पूरा पूजा विधि जल्दी जल्दी शेयर करेंगे, क्योंकि लाडला मेरे बिना ज़्यादा देर रहेगा नहीं। क्या लाडला? हाँ बता दो। हाँ हाँ।
हो चुकी मैं रेडी और बाबू है तो जल्दी जल्दी मुझे रेडी होना पड़ा। और ये देखिए मेरा लुक, और जल्दी से चलते हैं मंदिर पे, नहीं तो लेट हो जाएगी। तैयार होकर के हम लोग आ गए हैं बरगद के पेड़ के पास, जो कि हमारे मंदिर पर ही है। और यहाँ हम सिंदूर और पिठार लगा रहे हैं, जो जल है उसमें भी और बरगद के पेड़ में भी। और ये प्रसाद है और फूल भी हम लेकर के आए हैं पूजा करने के लिए। तो सबसे पहले हम केला के पात पे ये चढ़ाएंगे और हमारे यहाँ ऐसे ही होता है। और पंखा भी हम लिए हैं और आम से इसका पूजा होता है, तो यहाँ पे आम में भी सिंदूर सब लगा करके चढ़ाया गया है। और फूल बेलपत्र दे करके साथ में हम अक्षत लिए हैं, जो चावल होता है उस पर दिया जलाए हैं और दूध लावा चढ़ता है इसमें, पान सुपारी और लड्डू फल सब ये सब हम प्रसाद में चढ़ा रहे हैं। तो मैं और मम्मी जी दोनों यहाँ बैठ करके पूजा कर रहे हैं। कोई हमारे पास था नहीं वीडियो बनाने के लिए, तो जितना हमसे हो सका वो सब मैं रिकॉर्ड करके आप लोग से शेयर कर रही हूँ। तो देखिए यहाँ सभी फल सब चढ़ाने के बाद दिया जला दी और अगरबत्ती लेकर के हम लोग पूजा कर रहे हैं। और अभी कथा स्टार्ट होगा, तो हम लोग पहले कथा पढ़ेंगे, जो vat Savitri की कथा होती है। तो कथा पढ़ने के बाद मैं यहाँ पांच बार ये बरगद के बहुत बड़ा पेड़ था, इसमें घूम करके धागा बांधी। और ये मेरा लुक देखिए, और पीछे में आप देख रहे हैं पेड़ कितना दूर में है। कोई था नहीं तो वीडियो मैं खुद से बनाई। और उसके बाद हम लोग मंदिर आए, यहाँ भोले बाबा का पूजा किए और फिर हम बाहर का भी नज़ारा दिखाएंगे। मंदिर में और भी भगवान जी सब है, जैसे कि हनुमान जी हैं और विष्णु भगवान ये हुए, यहाँ भी मैं पूजा कर ली हूँ। और अब माता रानी का पूजा कर रहे हैं, तो ये देखिए माता रानी का भी मैं मम्मी जी दोनों पूजा कर लिए हैं। अब आप लोग को बाहर का नज़ारा दिखाते हैं। तो ये मंदिर के चारों तरफ का नज़ारा है, जो भी मैं आप लोग से शेयर कर रही हूँ। अब पूजा सब करने के बाद मैं जा रही हूँ अब घर। बाबू भी मेरा जग गया होगा और यहाँ मैं एक सेल्फी ले ली।
आ गई मैं पूजा करके मंदिर से और
धीरे धीरे अब मैं तो बहुत जल्दी चली गई, आठ बजे ही चली गई थी और अभी तो साढ़े नौ हो गया है, डेढ़ घंटा समय लगा क्योंकि मंदिर भी हम चले गए, फिर वहाँ भी पूजा करना था और कोई हमारे साथ था नहीं वहाँ पे ज़्यादा वीडियो बनाने के लिए, तो जितना हो सका मैं आप लोग से शेयर की। और बाबू अभी यहाँ नहीं है, बाबू सो गया है दादाजी के पास, तो मम्मी गई है लेने के लिए क्योंकि बाबू को बहुत भूख लग गया होगा, डेढ़ घंटा हो गया है। तो जल्दी से मैं अपना ड्रेस चेंज करती हूँ, पहले बाबू को लेती हूँ। मम्मी अभी लेके आई नहीं है, गई है लेने के लिए। हम आ रहे थे तो देखे बाबू सोया हुआ था, तो हाथ में तो डाली सब था इसलिए नहीं लिए, और उठा करके ले लेके आ रही है मम्मी, फिर उसे दूध पिलाएंगे। और यही था मेरा आज का vat Savitri पूजा। आप लोग को कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, कोई नया आते चैनल पे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। हम मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।